गड्ढा मुक्त सरकार में गड्ढा घुटने का नाम नहीं, रोडों पर काम नहीं। क्या है हकीकत, क्या है नज़ारा? कहने को तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने सड़कों को गड्ढा मुक्त बनाने का दावा बहुत किया, पर आज देखा जाए तो हकीकत कुछ और है। कहाँ है वो दावे, कहाँ गई वो गड्ढा मुक्त सड़कें? केवल पन्नों में ही दिखने वाले गड्ढा मुक्त सड़क आज देखा जाए तो हकीकत कुछ भी नहीं है। वादे तो वादे ही रह गए, वहाँ वहीं लूटना आजकल जिले के अधिकारियों में आजकल फैशन बन चुका है। वो भी विकास का कार्य पूरा करके नहीं, केवल कागजों में कार्य को पूरा दिखाकर उसी प्रकार हालत भी आज वही है। गड्ढा मुक्त सड़कों की कहानी कहने और सुनने में तो अच्छा है, एक तरफ गड्ढा मुक्त सड़क और दूसरे तरफ लोगों की बदहाल जिंदगी। आखिर कब होगी कार्रवाई? आपको बता दें कि पूरा मामला जिला हमीरपुर का है, जो कि सुमेरपुर क्षेत्र और बांदा क्षेत्र के बहुत से लोग हाईवे की भरी वाहनों से बचने के लिए लिंक रोड यानी कि नजदीक रास्ता ढूंढते हैं, तो वहीं सबसे सरल और नजदीक रास्ता जो कि टेढ़ा गांव से होकर देवगांव से होकर हमीरपुर मुख्यालय की ओर जाता है, जिस पर रोड तो है मगर चलने लायक नहीं। आए दिन हादसे हादसे के साथ बड़े गड्ढे और सभी पुलियों का टूटना। सबसे बड़ी बात तो यह है कि बरसात होने के बाद भी वो रास्ता अब भी अपना दम ढूंढ रहा है। वो कैसे टेढ़ा से देवगांव की दूरी लगभग सात किलोमीटर, जिसमें से टूटा गड्ढा से भरपूर रोड पाँच किलोमीटर और सबसे बड़ी बात की शेष किलो, दो किलोमीटर का रोड दलदल, वो भी छोटा नहीं, बड़ी बड़ी गाड़ियां भी अपना दम तोड़ दें तो भला छोटी गाड़ियां जैसे कि मोटरसाइकिल और पैदल चलने वालों की मजाल तो अपने मंजिल तक सुरक्षित जाए।
क्या मामला है भैया पूरा?
मामला ये है सर, देवगांव का जो रास्ता है, जो गई है तो इसमें गड्ढा खुड्ढी बहुत ज़्यादा है। हम लोगन का आने जाने के लाने ग्रामीण से नहीं दिक्कत बहुत होता है। ज़िला हमारा विद्या की हमीरपुर और गड्ढा के लाने ने कोई सुनाई नहीं हो रहा है इसमें ने अब बहुत हम लोगन की दिक्कत पड़ रही है। देवगांव के ने देवगांव के रोड के ने क्रॉसिंग में ने उधर आगे चल के सर बहुत उसमें ने कीचड़ वगैरह है। उसमें ने पाँच छः साल से ने विज्ञान लोग मतलब कि कोई सुनवाई मतलब नहीं कर रहे हैं। मेन रास्ता उसमें ने पड़ता है।
क्या मामला है भैया?
बस कुछ नहीं सर, यही मामला है कि ये जो देवगांव वाला रोड है ना तो ये हमीरपुर तक जो बना हुआ है तो ये इसमें गड्ढे गड्ढे हो गए हैं। और ये रास्ता इतनी ख़राब हो चुकी है, इसके हालात इतने ख़राब हो चुके हैं बरसात की वजह से कि चलना मुश्किल पड़ रहा है। लोगों को बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। ये है कि अगर ये हमारा आप सब लोगों से, सरकार से विनम्र निवेदन है कि ये रास्ता बनवाने का कष्ट करें तो महान दया होगी।
कितनी रास्ता ख़राब है? कहाँ कहाँ ख़राब है?
रास्ता ये एक तो टेढ़ा से जो हमीरपुर के लिए गई है तो टेढ़ा से देवगांव के कुछ पहले तक ये ख़राब है, आगे दो तीन किलोमीटर वहाँ पर देवगांव के पास में ख़राब है तो ये रास्ता बननी चाहिए।
क्या नाम है आपका?
जी, किशोर सिंह।
क्या है भैया दिक्कतें क्या आ रही हैं?
बहुत खाँचा है बहुत ख़राब है बहुत निकलने में दलदल है बहुत ज़्यादा ख़राबी आ रही है रोड में। और ट्रैफ़िक में बहुत निकलने में दिक्कत होती है। दो चार साधन आ गए तो इधर उधर से कीचड़ बहुत है गड्ढे बहुत है।
अच्छा। बताया जा रहा है दलदल भी बहुत है इस रोड में।
बहुत बहुत सर।
किस जगह पर है?
अब वो ये रेलवे फाटक से आगे बहुत दलदल है।
अच्छा।
हाँ इस तरफ़ तो खाँचा बहुत है ये और इधर आदि में नहीं बहुत दिक्कतें हैं।
ये कौन सा रोड है ये?
ये देवगांव रोड है हमीरपुर वाला रोड है।
अच्छा।
हाँ टेढ़ा से उमेश पाल।
क्या नाम है आपका? क्या है भैया पूरा मामला?
मामला ये है कि मुख्यालय जाने के लिए टेढ़ा देवगांव संपर्क मार्ग में बहुत बड़े बड़े गड्ढे हो गए हैं। और इन गड्ढों को ठीक कराया जाए और हाईवे से जाने में बड़े वाहनों को खतरा और रेलवे क्रॉसिंग का जाम रहता है, ये शार्टकट पड़ता है हमीरपुर जाने के लिए। और रेलवे क्रॉसिंग के बीच में कुछ मार्ग अभी अधूरा पड़ा है, उसको भी बनवाया जाए।
कितने समय से अधूरा पड़ा है वो?
करीब चार पाँच साल से।
अच्छा। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अंबिका प्रसाद।
क्या दिक्कतें हैं दादा?
अरे गोला बनना चाहिए खूब बेकार का है यह।
अच्छा क्या दिक्कतें होती हैं रास्ते में?
निकले में पर निकला पर भी परेशानी है।
अच्छा। क्या नाम है आपका?
मैको।
हमीरपुर से अमित कुमार प्रजापति की रिपोर्ट।
दोस्तों, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में, तो तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। धन्यवाद।